एक ऐसा circus शो जो दुनिया के लिए मिसाल बनते जा रहा है। दरअसल मैं बात कर रहा हूँ german circus roncalli की, जो कि 1976 में स्टार्ट हुआ था। ये वर्ल्ड का पहला शो था जिन्होंने 1990 से ही वाइल्ड एनिमल्स का यूज करना कम कर दिया था, लेकिन 2019 में इन्होंने एनिमल्स का यूज करना बिल्कुल बंद कर दिया और उसकी जगह इन्होंने अपने hologram शो स्टार्ट की, जिसमें circus के अंदर ऑक्टोमा टेक्नोलॉजी का यूज किया गया और रिंग के चारों ओर 11 लेजर प्रोजेक्ट को रखा गया, जिसमें जानवरों की रियलिस्टिक थ्री इमेज बनती है, जो कि 32 मीटर चौड़ी और 5 मीटर लंबी होती है। ये 11 लेजर प्रोजेक्टर्स 360 डिग्री का एक थ्री hologram शो बनाते हैं, जिसमें एक एलिफेंट, एक हॉर्स और एक ह्यूज गोल्डन फिश शामिल है। इंटरनेशनल एनिमल डिफेंडर के हेड जॉन क्रीम्स ने मैगजीन द डोडो को बताया कि ये circus का फ्यूचर है। वैसे आपको क्या लगता है, ये टेक्नोलॉजी हर circus में होनी चाहिए या नहीं? Tell me in comments.